7.2 उतकों का समुही करण Grouping of Tissues हमने पढ़ा कि समय समय पर व्यज्यानिकों ने पादप व जन्तू उतकों का अध्यायन किया इनके विस्तृत अध्यायन के लिए व्यज्यानिकों ने समुही करण की प्रक्रिया की सहता ली इसमें उन्होंने उतकों के कार्यों इस्थिती, संगठन, व्यवस्था व व विभाजन शमता आधी गुणों को आध्यायन की सुविधा के द्रिष्टी से हम पादप व जन्तू उतकों को एक साथ समुही करण ना करके अलग-अलग समुही करण की पादप उतकों का समुही कर Grouping of Plants Tissues पादप उतकों के समुही करण का एक उदाहरन इस प्रकार का हो सकता है पादप उतक पादप उतक को विभाजन व विभिदन के आधार पर दो भागों में विभाजित किया गया है पहला प्रविभाजी उतक, दूसरा इस्थाई उतक इनकी कोशिकाओं में विभाजन की शमता होती है उदाहरन तनेवा जड़ के सिरो पर पाए जाने वाले उतक दूसरा इस्थाई उतक इनकी कोशिकाओं में विभाजन की शमता नहीं या बहुत कम होती है इस्थाई उतक को दो भागों में विभाजित किया गया है संगठन के आधार पर पहला सरल उतक दूसरा जटल उतक सरल उतक इन उतकों में एक ही प्रकार की कोशिकाएं होती है जबकि जटल उतकों में एक से अधिक प्रकार की कोशिकाएं होती है सरल उतक को इस्थिती और उनके कार्यों के आधार पर दो भागों में विभजित किया गया है त्वचिय उतक और भरण उतक पॉधे के विभिन अंगों का बाहय आवरन और सुरक्षा का कार्य भरण उतक पॉधे के विभिन भागों का निर्मान और अन्य उतकों का व्यवस्थित करने में मदद करने का कार्य भरणों तक के उदारण है, मृदों तक पेरिन काइमा, इस्थुल कोणों तक कोलेन काइमा, द्रिढों तक स्कलेरिन काइमा जटेलों तक, जटेलों तक को दो भगों में विभजित किया गया है, इस्थिती और उनके कारे के आधार पर पहला जायलम, दूसरा फ्लोयम जायलम पानी वा खनिज लवनों का सम्वहन फ्लोयम का कार्य है भोजन का सम्वहन दिये गए समुही करण की एक सीमा है जब हम इस्थाई उतकों को उत्तरोतर समुही करते हैं तो पेरन काइमा वा कॉलन काइमा को इस्थाई उतक की श्रणी में रखते हैं, परन्तु पेरन काइमा वा कॉलन काइमा भी विभाजन करने की शमतार रखते हैं, अतह संक्षेप में हम यह कह सकते हैं कि प्रविभाजी उतक वा इस्थाई उतक दो भिन भिन उतक ना होकर कोश प्रिकाओं की वेवस्था के अलग अलग समय के निरूपण हैं। इसी कारण इन दोनों के मद्ध की इस्थेतियां भी पाई जाती हैं। उदाहरण के लिए वे इस्थाई उतक जिन्मे की विभाजन की शमता भी होती है।